Hello friends, welcome back to Smita food and fashion. आज यहाँ पर मैंने बहुत ही टेस्टी वेजिटेबल खिचड़ी बनाया है, जो कि इस मकर संक्रांति आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है और सारे वेजिटेबल भी इसमें मिल जाते हैं। ये देखिए, जितना देखने में टेस्टी लग रहा है उतना ही खाने में ही टेस्टी है। आइए इसकी रेसिपी देखते हैं। और रेसिपी देखने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। जैसा कि मैंने स्क्रीन में दिखाया है कि यहाँ पर मैंने अरहर की दाल और मसूर की दाल लिया है, तो दोनों एक कटोरी भर के लिया है। थोड़ी देर के लिए इसको फूलने के लिए रख दें। अब मैंने कुकर चढ़ा दिया, उसमें थोड़ा सा पानी रख दिया करीब तीन गिलास के बराबर, और जब वो उबल जाए तो इसमें जो हमने दाल भीगने के लिए डाला था वो इसमें मिक्स कर देंगे। तो मैंने इसमें सिर्फ दो ही दालों के साथ इसको बनाया है, तो ये सारी दालें इसमें रख देंगे और थोड़ी देर तक के लिए इसको उबलने देंगे। जब ये काफ़ी अच्छे से उबलने लग जाएगा तो इसमें जो झाग बनता है उसको आप ज़रूर निकाल दें, क्योंकि इसको खाने से यूरिक एसिड बढ़ता है। तो ये ज़रूर आप इसको इस तरीके से जितने झाग हैं उसको निकाल लें। फिर यहाँ पे डालेंगे हल्दी और नमक और थोड़ा सा ऑयल इसमें डालकर ढक्कन लगा देंगे, जिससे कि जो ये पानी है वो ऊपर फेंके ना। अब थोड़ी जब तक वो दाल बन रहा है तो मैंने चावल यहाँ फूलने के लिए डाल दिया है। तो हाफ ग्लास मैंने यहाँ पे चावल लिया है, तो आप अपने घर में जितने सदस्य हैं उसके अकॉर्डिंग ले लें। और फिर अब यहाँ पर वेजिटेबल चॉप करेंगे, तो आपके पास जो भी वेजिटेबल है उसको आप ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे गोभी लिया है, उसको थोड़े से बड़े बड़े साइज में ही काटना है। इस तरीके से आप गोभी को काट लें। मटर लिया है मैंने, गाजर लिया है। अब इन सबको इस तरीके से काट ले। और फिर आलू लिया है, टमाटर लिया है और तीन बड़े अनियन लिए हैं मैंने। इन सबको इस तरीके से मैंने चॉप कर लिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे जिसमें कि सरसों तेल या घी आप कुछ भी ले सकते हैं, उसको बहुत ज़्यादा गर्म कर लें और उसमें इस तरीके से गोभी को फ्राई कर ले थोड़ी देर तक। जब तक कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तब तक आप इसको इस तरीके से फ्राई कर लें। ये देखिए, अब यहाँ पर थोड़ी देर फ्राई करने के बाद मैंने यहाँ पर इसमें जो कटे हुए आलू थे तो वो मैंने डाल दिया है। तो ये बॉइल्ड नहीं है, ये कच्चे आलू हैं, तो वो डाल दें इसको इस तरीके से। और जब आलू भी थोड़ी देर से पक जाए उसके बाद इसमें मटर डाल दें। तो इन सब सब्जियों को थोड़ी देर तक हम ढककर पका लेंगे ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट बन जाए। ये देखिए, जब तक हमारी दाल भी बनके तैयार हो गई है। ये देखिए, अब इसमें हम जब तक चावल डाल देंगे और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर इसको हम ढककर पकाते रहेंगे। अब विसल नहीं लगानी है इसमें। और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे।
ऐसे। और फिर उसके बाद ढक्कन बस ढक कर ही रख देंगे, इसकी विसल नहीं लगानी है। अब यहाँ पर हम गाजर डाल देंगे ताकि ये भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, और फिर थोड़ी देर ढक के पका लेंगे और ये इसको इतना ही पकाना है। और फिर उसे निकाल लिया हमने, फिर थोड़ा सा उसी कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। उसके बाद वहाँ पर थोड़ा सा हींग डालेंगे, जीरा डाला है फिर मैंने एक चम्मच। उसके बाद से मैंने हरी मिर्च डाली है, तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। फिर अदरक डाला है, फिर लहसुन डाला है। इन सबको अच्छे से भून लेंगे हम। उसके बाद यहाँ पर हम अनियन मिलाएँगे। तो अनियन को भी आप बारीक ही चॉप करके डालें और ये सब थोड़ा सा लाल हो जाए तो उसमें टमाटो को हम मिला देंगे। तो मैंने दो बड़े टमाटर, लाल टमाटर लिए हैं। फिर इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें क्योंकि हमने पहले भी नमक दाल में यूज़ किया था। फिर हम हल्दी डालेंगे, थोड़ा गरम मसाला डालेंगे, जीरा पाउडर डालेंगे। बस यहाँ पर आप मिर्ची भी डाल सकते हैं। तो मैंने ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं किया इसमें। और फिर मेरे पास थोड़े से बैगन पड़े थे हरे वाले, तो मैंने एक बैगन हरे वाले काट कर डाल दिया है। ये देखिए। और इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। और सब्जियाँ थोड़ी थोड़ी देर के बाद इसमें हम सब्जियाँ मिला देंगे। ये देखिए। और जब तक फिर देखते हैं तो यहाँ पर फिर दाल थोड़ा सा, दाल और चावल दोनों अच्छे से पक रहे हैं तो उसमें हम ये सब्जियाँ मिला देंगे सारे। और फिर कुकर के ढक्कन को ढककर इसको मीडियम फ्लेम पर बिल्कुल कम करके इसको इस तरीके से पकाते रहेंगे। तो सब्जियाँ जब पक जाए, जब आलू बिल्कुल अच्छे से पक जाए तो ये हमारे खिचड़ी तैयार हो जाती है। उसके बाद इसमें कटे हुए धनिया पत्ता डालेंगे और इनको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, और ये तैयार है हमारी वेजिटेबल खिचड़ी। और लास्ट तक मेरे वीडियो पे बने रहने के लिए थैंक्स. तब तक के लिए बाय बाय और मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। और इस फेस्टिवल आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें मेरे प्रोसेस से। बहुत ही इजी है और बहुत जल्दी बनके तैयार भी हो जाती है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें आपके बच्चे भी खा लेंगे और उनको वेजिटेबल भी अच्छे से मिल जाएगा और गरम-गरम खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है।